वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the art of living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में महर्षि वशिष्ठ जी ने ये कहा था, दो तरीके से हमें आत्मज्ञान हो सकता है। एक, जो गुरु ने बताए हुए रास्ते पर अगर आप चलते रहो तो फिर वह ब्रह्म का ज्ञान हो सकता है, और दूसरा, कभी-कभी भीतर ही विचार करने से, आत्मचिंतन करने से हृदय से भी उपज सकता है। ये पिछले एपिसोड में महर्षि वशिष्ठ जी ने कहा था। उसके बाद वो कह रहे हैं, हे राम, विकास का यही सामान्य क्रम है। इस नियम के कुछ अपवाद भी है। जिन्होंने इस संसार में जन्म लिया होता है उन्हें मुक्ति की प्राप्ति इसी तरह से होती है। आत्मज्ञान की प्राप्ति जिसे खुद की वजह से, भीतर से हृदय में वह उत्पन्न होने की वजह से होती है, इसके संबंध में मैं तुम्हें एक पुरानी कहानी सुनाता हूं, उसे ठीक से सुनो। तो अभी महर्षि वशिष्ठ जी प्रभु रामचंद्र जी को एक कहानी सुना रहे हैं। वशिष्ठ जी ने आगे कहा, हे राम, विदेह राज्य में एक अत्यंत दूरदृष्टि संपन्न नरेश शासन करता था। विदेह नाम का एक राज्य था और वहां पे एक राजा राज्य करता था। कैसा था वो? दूर दूरदृष्टि थी उसकी, संपन्न था। उसका नाम था जनक। राजा जनक का नाम तो हम सबने सुना है। उसी जनक राजा की ये कहानी है। जो भी उसके पास आता था वह उसकी इच्छा पूरी करता था। उसके पास कोई भी आने के बाद विमुख नहीं जाता था। उसको जो भी कुछ चाहिए होता था राजा उसको प्रदान करता था। उसकी उपस्थिति में उसके मित्रों के हृदय कमल खिल उठते थे। राजा का व्यक्तित्व ऐसा था कि वो जब उनके मित्रों के साथ रहता था तो उनके उपस्थिति मात्र से हृदय कमल खिल उठते थे। आपने अनुभव किया होगा ना, कुछ लोग होते हैं ऐसे, वो आ जाते हैं ना, बस उनके आने से ही खुशी मिलती है, भीतर से अच्छा लगने लगता है। तो उसी प्रकार राजा जनक थे, वह उनके लिए सूर्य के तुल्य थे।
मित्रों के लिए, सबके लिए सूर्य के समान थे, तेजस्वी, ज्ञानी। वह अपने समस्त प्रजाजनों के हितैषी थे। सारे प्रजा के लिए, उनके लिए अच्छा सोचते थे, हितैषी, उनके लिए अच्छा सोचने वाले थे। एक दिन वह अपने उद्यान में सुखपूर्वक विचरण कर रहे थे। एक दिन राजा अपना जो उद्यान है, बगीचा है, उसमें सुखपूर्वक विचरण कर रहा था। तभी उसके कानों में ऋषि मुनियों के कुछ उत्तम वचन पड़े। जब वो वहां पे घूम रहा था, टहल रहा था, तो उसने ऋषि मुनियों की कुछ सुंदर बातें सुनी। क्या थी वो बातें? हम बिना भेद बुद्धि या संकल्पना के पदार्थों के संपर्क में आने वाले दृष्टा की आत्मा का चिंतन करते हैं, जो आनंद के विशुद्ध अनुभव के रूप में अपने आप को प्रकट करता है। हम बिना भेद बुद्धि या संकल्पना के पदार्थों के संकल्प में आने वाले दृष्टा की आत्मा का चिंतन करते हैं। दृष्टा की आत्मा का चिंतन, जो देख रहा है उसके भीतर क्या है, उस आत्मा का हम चिंतन करते हैं। देखने वाला कौन है, उसका जो कोर कहते हैं ना, उसके भीतर क्या है उसका चिंतन करते हैं। और वो कैसा है, जो आनंद के विशुद्ध रूप में अपने आप को प्रकट करता है। दृष्टा का आत्मा कैसा है? आनंद रूपी है। वो अपने आप को आनंद रूप में प्रकट करता है। ऐसे जो दृष्टा का आत्मा है उसका हम चिंतन करते हैं, ये ऋषि मुनि कह रहे हैं। फिर क्या कहा उन्होंने? हम उस प्रकाश का चिंतन करते हैं जो प्रकाश करने वालों को प्रकाशमान करता है, जो प्रकाश को प्रकाश देता है ना, जो प्रकाशित होने वाले को प्रकाशमान करता है, उसका हम चिंतन करते हैं। यह प्रकाश रूपी आत्मा है और नहीं है कि दोनों संकल्पनाओं से परे है या इन दोनों के बीच है। यह प्रकाश रूपी आत्मा है या नहीं है, इन दोनों संकल्पनाओं से परे है या बीच में है, वो जो स्वरूप है उसका हम चिंतन करते हैं।
हम उस सत्ता का चिंतन करते हैं जिसमें हर पदार्थ विद्यमान रहता है। क्या है जिसके भीतर संसार का सब कुछ, हर पदार्थ स्थित रहता है, वो क्या है उसका हम चिंतन करते हैं। तथा जिसमें सब कुछ उत्पन्न होता है, जो सभी कारण और जो सब कुछ है, जिसके भीतर ये सारे पदार्थ उत्पन्न होते हैं, जो सभी पदार्थों का इस संसार का कारण है, रीजन है, उसका हम चिंतन करते हैं। हम उस आत्मा का चिंतन करते हैं जो संपूर्ण भाषा और अनुभव का आधार है, जिसमें अ से ह तक का विस्तार क्षेत्र है और अहम से अभिहित किया जाता है। हम संपूर्ण भाषा का आधार जो है ना, उसका चिंतन करते हैं। अ से ह तक, हम कहते हैं ना, अ से ह जो अल्फाबेट्स कहते हैं हम, बारह खड़ी कहते हैं, क ख ग घ अ आ इ ई उ, इसके बीच में ही सारी भाषा निहित है, है कि नहीं? तो जो भी भाषा का आधार है उसका हम चिंतन करते हैं। दुख की बात यह है, कुछ लोग पदार्थ के पीछे भाग रहे हैं, मूर्खतावश उस परमात्मा को छोड़ बैठते हैं जो सबके हृदय रूपी कंदरा में बैठा हुआ है। ऋषि मुनि क्या कह रहे हैं? दुख की बात क्या है, पता नहीं कुछ लोग पदार्थों के पीछे क्यों भाग रहे हैं। वो पदार्थ हासिल करने, वस्तु हासिल करने के पीछे होड़ लगी हुई है, उसके पीछे भाग रहे हैं, पर जो परमात्मा उनके हृदय में बैठा है ना, उसके पीछे नहीं जा रहे। कितने मूर्ख होते हैं कुछ लोग। पदार्थों की असारता समझ लेने पर भी जो उनसे चिपका रहता है वह मनुष्य नहीं है। पदार्थों में, वस्तुओं में कोई सार नहीं है, उसमें कुछ आनंद नहीं है। हम कहते हैं ना, सार नहीं, तथ्य नहीं है इसमें कुछ, फिर भी उसमें चिपके रहते हैं, फिर भी उसमें उलझे रहते हैं। तो ऐसे लोगों को मनुष्य ही नहीं कहना चाहिए, ये महर्षि कह रहे हैं। बुद्धि रूपी दंड से अपनी हर लालसा को भगा देना चाहिए, भले ही वह हृदय में उत्पन्न हुई हो या उत्पन्न होने को हो।
बुद्धि से, ज्ञान से। अपने हृदय में अगर कोई लालसा उत्पन्न हो चुकी है या होने के कगार में है ना, तो बुद्धि रूपी दंड से उसको भगा देना चाहिए। यानी क्या, लालसाओं में, इच्छाओं में उलझ के मत रहो, बुद्धि का इस्तेमाल करो। बुद्धि का इस्तेमाल करके इन लालसाओं को हटाओ। अगर उत्पन्न हुई है तो उनको भगा दो, उत्पन्न होने के फिराक में है उनको भी भगाओ, उलझो मत। व्यक्ति को शांति से प्रवाहित होने वाले आनंद से आनंदित होना चाहिए, जिसका मन पूर्णतः नियंत्रित होता है वह दृढ़ता से शांति में स्थित रहता है। व्यक्ति को शांति से प्रवाहित होने वाले शांति में आनंदित रहना चाहिए। भीतर के शांति का जो प्रवाह है ना, उसमें के शांति से खुश होना चाहिए, आनंदित होना चाहिए। जब इस प्रकार हृदय शांति में स्थित होता है तब विशुद्ध आनंद बिना किसी प्रकार के विलंब के आत्मा से उत्पन्न होता है। जब हृदय शांति में स्थित हो गया ना, तभी आनंद की उत्पत्ति होती है। आनंद बिना किसी विलंब के आत्मा से उत्पन्न होता है, बिना किसी विलंब के कह रहे हैं। जैसे स्थिरता आ गई, शांति आ गई, उस क्षण तत्क्षण आत्मा से आनंद की उत्पत्ति शुरू हो जाती है। कितने सुंदर वचन राजा जनक ने इन ऋषि मुनियों के सुने। ये वचन सुनने के बाद उसके भीतर, उसके मन में कुछ ख्याल आए क्या? अगर आए हैं तो वो देखेंगे कल के एपिसोड में। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।